नमस्कार और जय मसीह की। आज हम उत्पत्ति के तीसरे पार्ट को स्टार्ट करने जा रहे हैं। आज हम जानेंगे man, woman and the garden of Eden के बारे में, यानी पुरुष, स्त्री और एदन की वाटिका के बारे में। जैसे मैं हमेशा कहता हूँ, आप मेरे पिछले वीडियोस को भी ज़रूर देख लीजिएगा, क्योंकि मैं अपने हर वीडियो में ये सोचकर बात करता हूँ कि आपने मेरे पुराने वीडियोस को देखे हैं, इसलिए पहले बताई गई बातें आपको ऑलरेडी मालूम हैं। आज के टॉपिक को हम इन सेगमेंट्स में समझेंगे। सबसे पहले हम बात करेंगे हु आर Human Beings, यानी मनुष्य जाति या मानव जाति आखिर कौन है। सेकेंडली हम बात करेंगे Authority of Human Beings के बारे में, यानी मानव जाति को कैसा अधिकार मिला है। थर्ड हम बात करेंगे क्रिएशन स्टोरी के बारे में, सेकंड क्रिएशन स्टोरी के बारे में, क्योंकि उत्पत्ति के दूसरे अध्याय में भी हम सृष्टि की कहानी को पाते हैं, जिस पर हम एक नज़र डालेंगे। चौथा हम बात करेंगे the Garden of Eden के बारे में, यानी एदन की वाटिका के बारे में। पांचवा हम बात करेंगे आदम के बारे में, जो इस पृथ्वी का सबसे पहला इंसान था और हमारे वो सुपर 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 परदादा जी भी हैं। छठा हम बात करेंगे हव्वा के बारे में, जो इस पृथ्वी की सबसे पहली महिला है और हमारी सुपर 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 परदादी भी हैं। मैं आशा करता हूं कि आज का वीडियो भी आप सभी के लिए बहुत बहुत ब्लेसिंग होगा, इसलिए इस वीडियो के एंड तक ज़रूर बने रहिएगा। आइए हम सबसे पहले उत्पत्ति के पहले अध्याय उसके 26 और 27 वचन को एक साथ पढ़ें। वहाँ पे ऐसा लिखा है, फिर परमेश्वर ने कहा, हम मनुष्य को अपने स्वरूप के अनुसार अपनी समानता में बनाएं, और वे समुद्र की मछलियों और आकाश के पक्षियों और घरेलू पशुओं और सारी पृथ्वी पर और सब रेंगने वाले जंतुओं पर जो पृथ्वी पर रेंगते हैं अधिकार रखें। तब परमेश्वर ने मनुष्य को अपने स्वरूप के अनुसार उत्पन्न किया, अपने ही स्वरूप के अनुसार परमेश्वर ने उसको उत्पन्न किया, नर और नारी करके उसने मनुष्यों की सृष्टि की। परमेश्वर ने जितनी भी सृष्टि करी है उसमें से सबसे सुप्रीम, सबसे उत्तम सृष्टि मनुष्यों की की है। मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया था कि कैसे परमेश्वर ने पूरी सृष्टि की रचना अपने वचन से करी है, लेकिन मनुष्य को मिट्टी लेकर अपने हाथों से बनाया है। बाइबल सिखाती है कि परमेश्वर ने मनुष्य को अपने स्वरूप और अपनी समानता में बनाया है। इसका अर्थ ये है कि हम में भी कुछ ऐसी गुण और खूबियां हैं जो परमेश्वर के गुण और खूबियों से मिलती-जुलती हैं।
उदाहरण के लिए हम लोग बात कर सकते हैं, हमारे पास वोकल साउंड है, हम लोग ज़िंदगी को जन्म दे सकते हैं। पूरी सृष्टि में मनुष्य ही सबसे ज़्यादा ताकतवर, सबसे बुद्धिमान, सबसे क्रिएटिव, सबसे सुप्रीम स्पीशीज़ है। फ़र्क इतना है कि मनुष्यों के गुण और खूबियाँ परमेश्वर के गुण और खूबियों के सामने कुछ भी नहीं है। जब हम मानव जाति की बात करते हैं तो हमें यह समझना होगा कि परमेश्वर ने मानव जाति को एक स्पेसिफिक डिज़ाइन में सृजा है। स्पेसिफिकली कहा जाए तो दो खास डिज़ाइन में। पहला ये है कि परमेश्वर ने सिर्फ पुरुष और स्त्री को बनाया है, कोई थर्ड, फोर्थ या कोई और कैटेगरी नहीं बनाई, सिर्फ दो, पुरुष और स्त्री। आज हम जिस दुनिया में रहते हैं वहाँ पर ऐसे भी बहुत लोग पाए जाते हैं जो अपने आप को पुरुष और स्त्री के अलावा कई और दर्जा भी देते हैं। ये एक बहुत ही सेंसिटिव और कॉम्प्लिकेटेड टॉपिक है जेंडर आइडेंटिटी का। किसी और वीडियो में हम डिटेल में बात करेंगे कि बाइबल जेंडर आइडेंटिटी के बारे में क्या सिखाती है। फिलहाल आप ये जानिए कि परमेश्वर का ओरिजिनल डिज़ाइन सिर्फ पुरुष और स्त्री है। दूसरा डिज़ाइन ये है कि परमेश्वर ने एक पुरुष के लिए एक स्त्री या कहा जाए तो एक स्त्री के लिए एक पुरुष का ही डिज़ाइन किया है। इससे हमें दो बातें और पता चलती हैं। पहली ये कि गॉड नेवर डिज़ाइंड पॉलीगमी, यानी परमेश्वर का ये डिज़ाइन नहीं रहा है कि कोई भी व्यक्ति एक से ज़्यादा पति को रखे या पत्नियों को रखे। एक पुरुष के लिए एक स्त्री, यही परमेश्वर का ओरिजिनल डिज़ाइन है। पर आप में से कुछ लोग सोच सकते हैं कि पर बाइबल के अंदर तो कई प्रभु के दास लोग ही हैं जिनकी एक से ज़्यादा पत्नियां थीं। जी हाँ, ऐसा हुआ तो है, पर अगर आप उनकी ज़िंदगियों पर गौर करेंगे तो आप पाएंगे कि ये लोग व्यक्तिगत रूप में कितने भी महान क्यों ना हो, पर इन लोगों की पारिवारिक ज़िंदगी बहुत बुरी स्थिति में थी। जब हम आने वाले दिनों में इनके बारे में पढ़ेंगे तो हम जानेंगे। दूसरी बात हम ये देखते हैं कि गॉड नेवर डिज़ाइंड होमोसेक्सुअलिटी, यानी समलैंगिकता परमेश्वर के डिज़ाइन का हिस्सा नहीं है। इसका मतलब ये है कि पुरुष पुरुष के साथ शादी करे या स्त्री स्त्री के साथ शादी करे, ये परमेश्वर के डिज़ाइन का हिस्सा नहीं है, इसलिए परमेश्वर की नज़रों में ये गलत है और ये पाप है। ये सारी बातें मैंने आप लोगों के साथ इसलिए की है क्योंकि मनुष्य जाति ने परमेश्वर के डिज़ाइन के साथ बहुत ज़्यादा छेड़छाड़ की है। मुझे आप लोगों को बताने की ज़रूरत भी नहीं है, पर अभी हमने जो परमेश्वर के डिज़ाइन के बारे में सीखा है, बहुत सारे लोग उससे कोसों दूर चले गए हैं। ना सिर्फ ये, वो लोग अपने गलत डिज़ाइन को भी जस्टिफाई करने के लिए या सही साबित करने की पूरी कोशिश करते हैं। पर आज हमने उत्पत्ति के पुस्तक से सीखा है कि परमेश्वर का ओरिजिनल डिज़ाइन क्या है।
आइए अब हम लोग बात करते हैं मानव जाति के अधिकार के बारे में। अब ये बात तो बिल्कुल साफ है कि मानव जाति पूरे पृथ्वी पर सबसे सुप्रीम स्पीशीज़ है, सबसे उत्तम स्पीशीज़ है। और जैसे अभी अभी हमने सीखा भी कि परमेश्वर ने किसी और सृष्टि को अपने स्वरूप और समानता में नहीं बनाया सिवाय मनुष्यों के। जब हम उत्पत्ति का पहला अध्याय उसका 28वां वचन पढ़ेंगे तो हम वहाँ पे देखेंगे कि परमेश्वर मनुष्यों को सृष्टि के ऊपर अधिकार रखने की आज्ञा देते हैं, अधिकारी ठहराया नहीं है। हिंदी और अंग्रेज़ी बाइबल में जब हम लोग पढ़ेंगे तो हमें ये बात दिखती नहीं है कि कोई शब्द आज्ञा है, निवेदन है, विकल्प है, क्या है, पता नहीं चलता। लेकिन इब्रानी भाषा जब हम पढ़ेंगे तो हमें पता चलेगा कि 28वें वचन में चार बातें आज्ञा हैं, जो है फूलो फलो, पृथ्वी में भर जाओ, उसको अपने वश में कर लो, अधिकार रखो। परमेश्वर की तरफ से ऐसी आज्ञाएँ दो बातों को बताती हैं। सबसे पहले तो ये कि मनुष्य चाहे कितना भी सुप्रीम क्रिएशन क्यों ना हो, कितना भी उत्तम क्यों ना हो, वो हमेशा परमेश्वर के अधीन में ही है। आज्ञा हमेशा सुपीरियर पार्टी लोअर पार्टी को देती है, यानी जो हैसियत में ऊँचा है वही आज्ञा दे सकता है उसको जो हैसियत में उससे नीचे है। यहाँ पर परमेश्वर आज्ञा दे रहे हैं, वो ये दिखाता है कि परमेश्वर हैसियत में ऊँचे हैं और मनुष्य चाहे कितना भी सुप्रीम क्यों ना हो, वो परमेश्वर से हैसियत में बहुत कम है। दूसरी बात हम लोग ये सीखते हैं कि मनुष्यों को अधिकार का टाइटल मिला नहीं है, पर उन्हें वो एक्टिवली हासिल करना होगा या वहाँ तक पहुँचना होगा। अब जैसा कि मैंने आप लोगों को बताया कि ये जो शब्द हैं फूलो फलो, पृथ्वी में भर जाओ, उसको अपने वश में कर लो और अधिकार रखो, ये परमेश्वर ने एज एन ऑप्शंस नहीं कहा कि तुम्हें करना है तो करो, नहीं करना तो मत करो, ऐसा नहीं। परमेश्वर ने ये आज्ञाएँ दी हैं कि तुम्हें ऐसा करना ही है। यानी इसका कहने का मतलब ये भी हो सकता है कि मनुष्य नेचुरली या अपने आप से इन बातों को नहीं कर पाता, उसको कुछ करना होता। उसको क्या करना होता? उसको परमेश्वर की आज्ञाओं को रिस्पॉन्ड करना होता, उसको परमेश्वर की आज्ञा को मानना होता, तभी वो फूलेगा फलेगा, पृथ्वी में भर सकेगा, उसको अपने वश में कर सकेगा और अधिकार रख सकेगा। अब आप लोग सोच रहे होंगे कि अगर परमेश्वर आज्ञा नहीं भी देते तो भी ये सारी बातें तो होनी ही थी। नहीं, परमेश्वर के वचन के आज्ञा के बगैर मनुष्य कुछ भी हासिल नहीं कर सकता है और यही परमेश्वर की सुपीरियॉरिटी दिखाता है मनुष्यों के ऊपर। आपको याद है ना, हमने पिछले वीडियो में सीखा था कि किस तरीके से परमेश्वर ने पूरी सृष्टि को अपने वचन से एक्टिवेट किया।
ये जो आज्ञाएँ जो मैंने अभी आप लोगों को बताई, इन आज्ञाओं ने मनुष्यों को एक्टिवेट किया है। आज अगर हमारे लिए ये जो बातें हैं, फूलना फलना, पृथ्वी को अपने वश में कर लेना, अधिकार रखना, अगर ये हमारे लिए बहुत कॉमन और मामूली सी बातें हैं तो वो इसलिए हैं क्योंकि परमेश्वर ने हमें आदम और हव्वा में अधिकार दिया है और आज्ञा दी है। ये सारी बातें हमें ये भी सिखाती हैं कि सृष्टि की किसी भी वस्तु की पूजा अर्चना करना या उससे प्रभु का दर्जा देना कितना गलत है। दुनिया भर में ऐसी बहुत सारी संस्कृतियाँ हैं जहाँ पर पेड़ पौधे, पशु, जानवर, पत्थर या सृष्टि की किसी भी वस्तु की पूजा अर्चना की जाती है। बाइबल के अनुसार वो गलत है। पृथ्वी के ऊपर जो कुछ भी है वो मनुष्यों के अधीन में है और मनुष्य और पूरी पृथ्वी परमेश्वर के अधीन में है। इसलिए परमेश्वर ही है जो स्तुति और आराधना के योग्य प्रभु है, ना कोई मनुष्य, ना कोई सृष्टि। हमने पिछले वीडियो में ये जाना था कि उत्पत्ति के पहले अध्याय में सृष्टि की कहानी है, पर वो इकलौती सृष्टि की कहानी नहीं है बाइबल में। उत्पत्ति के दूसरे अध्याय में भी सृष्टि की कहानी है जो एक दूसरे ढंग से कही गई है, एक शॉर्टर वर्जन में। उत्पत्ति के पहले अध्याय को जब हम पढ़ेंगे और उसमें जब हम सृष्टि की कहानी को पढ़ेंगे तो हमें ऐसा लगेगा कि परमेश्वर सृष्टि से बाहर हैं और वो सृष्टि कर रहे हैं। लेकिन जब हम उत्पत्ति के दूसरे अध्याय में सृष्टि की कहानी को पढ़ते हैं तो हमें ऐसे लगेगा कि जब परमेश्वर ने भूमि और पानी को अलग कर दिया तो मानो उसके बाद परमेश्वर पृथ्वी पर आ गए और बाकी सृष्टि उन्होंने यहीं से करी है। इन दोनों क्रिएशन स्टोरीज में एक और फ़र्क है। उत्पत्ति के पहले अध्याय में परमेश्वर का जिक्र एलोहीम करके हुआ है। एलोहीम एक जेनेरिक नाम है। एलोहीम परमेश्वर का नाम नहीं है। ये एक ऐसा ही शब्द है जैसे हिंदी में हम लोग बोलते हैं परमेश्वर। परमेश्वर और प्रभु जैसे शब्द क्रिश्चियंस के प्राइवेट प्रॉपर्टी नहीं है। हर कोई इसका इस्तेमाल अपने अपने ईश्वरों के लिए कर सकता है। इसका इंग्लिश ट्रांसलेशन है गॉड, जो कि हर कोई इस्तेमाल करता है। वैसा ही शब्द है एलोहीम भी इब्रानी भाषा में। पर उत्पत्ति के दूसरे अध्याय में परमेश्वर का प्रॉपर असली नाम का इस्तेमाल हुआ है जो याहवे है, जो इस तरीके से लिखा जाता है। ऐसा क्यों, ये हम किसी और वीडियो में बात करेंगे। ये इतना इम्पोर्टेंट नाम है कि बहुत सारी बातें इसमें कही जा सकती है और एक अलग से वीडियो इस नाम के ऊपर ही हम लोग बना सकते हैं। ये बातें हम तब कवर करेंगे जब हम लोग निर्गमन की पुस्तक पर मनन करना शुरू करेंगे। तब तक आप फ़िलहाल ये याद रखिएगा कि परमेश्वर का जो रियल नाम है वो याहवे है।
इब्रानी बाइबल में परमेश्वर का जिक्र पांच तरीके से हुआ है। सबसे पहला है एलोहिम, दूसरा है याहवे, तीसरा है अदोनाई, चौथा है याहवे एलोहिम और पांचवा है अदोनाई याहवे।
आप देख सकते हैं अपने स्क्रीन पर मैंने आपको दिखाया है कि जब जब इब्रानी बाइबल में परमेश्वर का जिक्र हुआ है तो हिंदी और इंग्लिश बाइबल में उसे कैसे ट्रांसलेट यानी अनुवाद किया गया है। मैंने साथ ही में बाइबल वचन भी लिखे हैं ताकि आप उन्हें चेक कर सकें। जब कभी इब्रानी बाइबल में एलोहिम शब्द का प्रयोग हमारे परमेश्वर के लिए होता है तो हिंदी बाइबल उसे अक्सर परमेश्वर करके अनुवाद करती है और इंग्लिश बाइबल गॉड करके ट्रांसलेट करता है, जिसमें जी कैपिटल होता है। उत्पत्ति पहले अध्याय उसके पहले वचन में आप चेक कर सकते हैं। जब कभी इब्रानी बाइबल में एलोहिम शब्द हमारे परमेश्वर के अलावा दूसरे ईश्वरों के लिए इस्तेमाल होता है तो हिंदी बाइबल में उसे अक्सर देवता करके अनुवाद किया गया है और इंग्लिश बाइबल में गॉड्स करके ट्रांसलेट हुआ है, जिसमें जी स्मॉल लेटर में है। आप चेक कर सकते हैं व्यवस्था विवरण छठा अध्याय उसके चौदहवें वचन में। इब्रानी बाइबल में परमेश्वर का प्रॉपर नाम याहवे जब जब यूज़ हुआ है तो हिंदी बाइबल में उसे यहोवा करके अनुवाद किया गया है और इंग्लिश बाइबल में लॉर्ड करके ट्रांसलेट हुआ है, जिसमें सारे अक्षर कैपिटल लेटर में हैं। आप चेक करिएगा उत्पत्ति दूसरे अध्याय उसके चौथे वचन में। इब्रानी बाइबल में परमेश्वर का जिक्र अदोनाई करके भी हुआ है। अदोनाई याहवे का ही इक्वलेंट शब्द है, क्योंकि यहूदी लोग परमेश्वर का नाम लेते नहीं हैं अपने मुंह से, क्योंकि वो उसे अति पवित्र नाम मानते हैं, इसलिए वो याहवे के बजाय अदोनाई का प्रयोग करते हैं। हिंदी बाइबल में वो अक्सर प्रभु करके अनुवाद किया गया है और इंग्लिश बाइबल में लॉर्ड करके ट्रांसलेट हुआ है, जिसमें सिर्फ एल कैपिटल लेटर में है, बाकी स्मॉल लेटर में है। अब चेक करिएगा उत्पत्ति 18 उसके 27वां वचन। इब्रानी बाइबल में परमेश्वर को याहवे एलोहिम भी बुलाया गया है। हिंदी में उसका अनुवाद यहोवा परमेश्वर करके हुआ है और इंग्लिश में लॉर्ड गॉड करके हुआ है। उत्पत्ति दो के आठ में आप देख सकते हैं। इब्रानी बाइबल में परमेश्वर का जिक्र अदोनाई याहवे करके भी हुआ है। हिंदी बाइबल में उसको प्रभु यहोवा करके कहा गया है और इंग्लिश बाइबल में लॉर्ड गॉड करके ट्रांसलेट हुआ है। उत्पत्ति पंद्रह के दो में आप देख सकते हैं। जब कभी परमेश्वर का जिक्र इस तरह डबल डबल में होता है, जैसे याहवे एलोहिम या अदोनाई याहवे, तो आप समझ जाइएगा कि उस वाक्य में परमेश्वर को एम्फसाइज किया गया है और जो भी बात की जा रही है वो बहुत गंभीर और सीरियस बात है।
ठीक इसी तरह उत्पत्ति के पहले अध्याय में मनुष्यों के लिए भी जेनेरिक टर्म्स का इस्तेमाल किया गया था, नर और नारी, मेल और फीमेल। लेकिन उत्पत्ति के दूसरे अध्याय में ये और स्पेसिफिक हो जाता है, आदम और हव्वा। आइए अब हम लोग अदन की वाटिका के विषय में बात करते हैं। उत्पत्ति के दूसरे अध्याय में हम लोग देखते हैं कि परमेश्वर ने अदन नाम के एक जगह में एक वाटिका को बनाया, यानी कि एक बगीचे को बनाया। इस वाटिका की खास बात ये थी कि सब प्रकार के पेड़ परमेश्वर ने यहाँ पर उगाए। वो दिखने में सुंदर थे और खाने लायक भी थे। क्या आप लोगों को मालूम है कि जो परमेश्वर ने ओरिजिनल सृष्टि बनाई थी, यानी जो इंसान और पशु पक्षी जानवर बनाए थे, वो सब के सब वेजिटेरियन थे, शाकाहारी थे? यानी इंसान और जानवर, यहाँ तक कि जंगली जानवर भी पेड़ पौधे फल वगैरह खाया करते थे। ये हमें पता चलता है जब हम लोग उत्पत्ति के पहले अध्याय उसके उनतीस और तीस वचन को पढ़ते हैं। पढ़कर देखिएगा। क्या आप लोग इमेजिन कर सकते हैं कि शेर भी एक समय में सेब, घास फूस वगैरह खाता होगा? वेल, आगे बढ़ते हैं। अदन की वाटिका के एकदम बीचों बीच परमेश्वर ने दो खास वृक्ष लगाए थे, पेड़ लगाए थे। एक था जीवन का वृक्ष और दूसरा था भले और बुरे के ज्ञान का वृक्ष। अदन की वाटिका के बारे में बाइबल ये भी बताती है कि एक महानदी अदन से निकलती थी जो आगे जाके चार हिस्सों में बंट जाती थी। उन नदियों के नाम हैं पिशोन, गिहोन, टिग्रिस और यूफ्रेटस। क्या आपको इनमें से कोई भी नाम जाना पहचाना सा लग रहा है? अगर आपको याद हो तो मैंने टिग्रिस और यूफ्रेटस के बारे में इस वीडियो में बताया था, जो मिडिल ईस्ट में पाए जाते हैं दो नदियाँ। इसी कैलकुलेशन से जब देखा जाए तो मुमकिन है कि जो अदन की वाटिका है वो मॉडर्न डे इराक, टर्की या अर्मेनिया में से किसी जगह में हो। आइए अब हम लोग आदम की बात करते हैं। आदम सबसे पहला इंसान है जिसको परमेश्वर ने बनाया था। परमेश्वर ने आदम को मिट्टी से बनाया और उसके बाद उसके नथनों में अपनी श्वास फूंक दी, जिस कारण आदम जीवित हो गया। आदम शब्द का अर्थ है धरती से या मिट्टी से। कितना अजीब नाम है, है ना? अक्सर हम जब अपने बच्चों का नाम रखते हैं तो बहुत ही बहुमूल्य चीज़ का नाम रखते हैं, जैसे सोना, चांदी, रूबी, गोल्डन, गोल्डी इत्यादि। लेकिन जब परमेश्वर ने आदम का नाम रखा तो वही नाम रख दिया जिससे उसे बनाया था, और एक ऐसी चीज़ जिसका कोई मूल्य ही नहीं है, मिट्टी।
ये इस बात को दर्शाता है और इंसानों को हमेशा स्मरण दिलाता है कि इंसान मिट्टी ही है। इसलिए हम अपने आप के ऊपर किसी भी तरीके का घमंड कर नहीं सकते हैं। अगर हमारे अंदर कोई भी वैल्यू है वो इसलिए है क्योंकि हमारे अंदर परमेश्वर के द्वारा दी गई साँसें चल रही है। जिस दिन चली जाएगी हम भी वापस मिट्टी में चले जाएँगे। आदम को परमेश्वर ने अदन की वाटिका में रखा और वहाँ पर उसकी सिर्फ दो जिम्मेदारियाँ थीं। पहली ये कि वो खेती करे और दूसरी ये कि वो उस बगीचे का ख्याल रखें। इसके बाद परमेश्वर आदम को एक फॉर्मल आज्ञा देते हैं, जो ये है कि वो भले और बुरे के ज्ञान के वृक्ष से फल को ना खाए, क्योंकि जिस दिन वो उस फल को खाएगा उस दिन वो मर जाएगा। जैसे मैंने आप लोगों को बताया कि ये पहली फॉर्मल आज्ञा तो है, पर ये इकलौती आज्ञा नहीं है मनुष्यों के पाप करने से पहले। उत्पत्ति पहले अध्याय में भी परमेश्वर चार आज्ञाओं को देते हैं, जैसे मैंने थोड़ी देर पहले बताया था, लेकिन वो इनफॉर्मल आज्ञाएँ हैं और क्रोनोलॉजिकली वो इस फॉर्मल आज्ञा के बाद ही आते हैं, क्योंकि उन चार आज्ञाओं के समय में हव्वा भी थी, पर इस वक्त सिर्फ आदम को ही परमेश्वर ने बनाया है और ये वाली पहली फॉर्मल आज्ञा सिर्फ आदम ने ही सुनी है, हव्वा ने अभी तक सुनी नहीं है क्योंकि वो अभी तक आई नहीं है। ये आज्ञा फॉर्मल इसलिए है क्योंकि उत्पत्ति दूसरे अध्याय उसके सोलहवें वचन में जो इब्रानी शब्द आज्ञा दी के लिए इस्तेमाल हुआ है वो बहुत ही फॉर्मल और रॉयल कमांड है, यानी एक राजकीय आज्ञा के रूप में है। इसलिए अगर आप ध्यान देंगे तो वहाँ पे परमेश्वर का नाम भी यहोवा परमेश्वर करके लिखा गया है। जैसे मैंने आपको थोड़ी देर पहले बताया था कि ये एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट यूसेज है परमेश्वर के नाम का, जो ये दिखाता है कि ये साधारण आज्ञा नहीं है लेकिन बहुत ही सीरियस आज्ञा है। परमेश्वर ने जब आदम तक सृष्टि की तो कहा कि सब कुछ अच्छा है, पर जब आदम को अकेला पाया तो परमेश्वर ने कहा कि आदम का अकेले रहना अच्छा नहीं है, इसलिए परमेश्वर ने कहा कि वो उसके लिए एक सहायक को बनाएँगे। इसके बाद परमेश्वर सारे जीव जंतु को आदम के पास लेकर आते हैं ताकि आदम उन सब के नाम को रख सके। बाइबल के अंदर नाम रखना अधिकार को दिखाता है, इसलिए परमेश्वर ने आदम का नाम रखा और आदम ने सारे जीव जंतुओं का नाम रखा। और आगे चल के हम देखेंगे कि आदम ने अपनी पत्नी का भी नाम रखा हव्वा।
आदम ने सब पशु पक्षियों के नाम रखे, पर परमेश्वर को आदम के लिए कोई भी सहायक नहीं मिला। इसलिए परमेश्वर ने आदम को गहरी नींद में सुला दिया और उसके बाद उसकी पसली निकालकर उसमें से एक स्त्री को बनाया और उसको आदम के पास लेकर आए। स्त्री को देखते ही आदम शायर बन गया और बाइबल में फर्स्ट टाइम पोइट्री का इस्तेमाल हुआ है जो आदम ने किया है अपनी पत्नी के लिए, जो हम उत्पत्ति के दूसरे अध्याय तेईसवें वचन में पाते हैं। आप उसे चेक कर सकते हैं और यूट्यूब के कमेंट सेक्शन में नीचे लिख सकते हैं। आपको याद होगा कि मैंने अपने सबसे पहले वीडियो में बताया था बाइबल के लिटरेरी स्टाइल के बारे में। उनमें से दो लिटरेरी स्टाइल है, पोइट्री और प्रोस। पोइट्री माने कविताएं और प्रोस नॉर्मल राइटिंग्स होती हैं, जैसे कि नरेशन, कथाएं या नॉर्मल लिखा जाना। अब आपको ये बात समझनी होगी कि प्रोस हमेशा थॉट्स को कम्युनिकेट करते हैं, यानी प्रोस हमेशा आ, सोच और विचार को कम्युनिकेट करते हैं, लेकिन जो पोएट्री है वो हमेशा फीलिंग्स को कम्युनिकेट करते हैं। इसलिए बाइबल के अंदर जब कभी आप पोइट्री को देखेंगे तो आप समझ जाइएगा कि जो भी व्यक्ति पोइट्री कर रहा है वो एक पर्टिकुलर भावना से ओवरवेल्म होकर, यानी उमड़ कर उन बातों को उस तरीके से जाहिर करता है। जैसे यहाँ पर आदम हव्वा को देखकर बहुत खुश हुआ और इसलिए उसने पोइट्री का इस्तेमाल किया। अदन की वाटिका में आदम और हव्वा दोनों ही निर्वस्त्र थे, पर उन्हें इस बात की लज्जा महसूस नहीं होती थी। एक बात जो हमें आज के वीडियो से हमेशा याद रखनी है वो ये है कि परमेश्वर ने आदम और हव्वा दोनों को ही अपने स्वरूप और समानता में बनाया है, सिर्फ आदम को ही नहीं हव्वा को भी। इसलिए पुरुष और स्त्री इक्वल हैं in terms of value and dignity, यानी परमेश्वर की नज़रों में पुरुष और स्त्री मूल्य और गरिमा में एक समान है। इसलिए हमें पुरुष हो या स्त्री सबका एक समान आदर करना चाहिए, क्योंकि हम सभी को परमेश्वर ने अपने स्वरूप और समानता में बनाया है। आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको मेरा काम पसंद आता है और इन वीडियोस से आपको मदद मिलती है बाइबल को बेहतर समझने के लिए, तो आप इतना ज़रूर कर सकते हैं कि इन वीडियोस को आप दूसरों के साथ भी आप शेयर करें। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप इसको ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आप कोई भी वीडियो मिस ना करें। आ, ये एक अच्छा समय है कि आप उत्पत्ति के पुस्तक को पढ़ना भी शुरू कर दें साथ-साथ। हमारी मुलाकात अगले वीडियो में होगी। अपना ख्याल रखिएगा। इस वीडियो के एंड तक बने रहने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद। सबको नमस्कार और जय मसीह की।